यह देख चॉपिंग फ्रूट्स की चॉपिंग और यह चाकू से यह भी चॉपिंग सारे चाकू से ही हुए है यह गोर्डी कहीं थाली है यह जैपूर का थाली है यह जैपूर के धीमाट से खरी देते देमाट बहुत अच्छा है बहुत अच्छा वहां का जैपूर का धीमा लाल कोठी, लाल कोठी में गोल्डी रहती थी, लाल कोठी के पास, तो वहां पे लाल कोठी के पास, लाल कोठी में रहती थी गोल्डी, वहां पे विधान सबा के ठीक पीछे जो है ना, डीमार्ट था, जो की बहुत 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 अच्छा और यह डबा सब्सक्राइब होगा अभी गोल्डी सब्जी जो है वो करेगी पूरा बॉइल करना शुरू करेगी इतना तो यह यह देख आप देखें है उसारे इंग्रियंट क्रीश करुदी क्या करने वादी है का रेकोर्डििंग रखी हुए है और पता नहीं क्यों अफ्लोड इंहीं करती है वीडियो पता देख करना वी इस सब्सक्राइब करना पदा इन सब चीजों का तो पहले बटर डालना है उसके बाद एक दो तेज पत्तर लियू में एक तमाटर लियू एक प्यास दस से बारा काजू और एक छे लहसुन के करिया एक बड़ी लाइची एक इंच के करीब आप ये ले सकते हैं गार्चीनी ती चार लॉंग एक इंच अद्रक चार इलाइची छोटी लाइची छोट आपको करेंगे तब लगेगा नमक दालना है थोड़ा सा पेले एक चम अच ही डालेंगे बाद में देखेंगे कि बोड़ी MIRC लेये उसको मैं झालते हूं फिर मैं आपको दिखाती वह forward को जहा एक पूरा आपको बटर लेना है फिर इसमें पूरा नहीं है थोरा सा हाफ बटर फिर दो बे लीफ टोमाटो कैश्यू सिनिमन प्याज अद्रक बड़ी लाइची और जो भी सब छोटी लाइची लॉंग अद्रक ये सब आपको इसमें डाल देना उसके बाद एक चमच नमक मैं बस हरी मिर्च नहीं है आज तो मैं थोड़ा रेची पाउडर डालेंगी थोड़ा डाल दो अभी थोड़ा डालें और कुकिंग के पाउडर और थोड़ी सी फल्री पाउडर बस अब इसमें पानी डालेंगे मैं आज ले रही हूँ बेटी सुक इसमें अभी पानी डालना है कि आपको ये सब फ्लोट हो जाए अब इसको हमें बॉइल करना है इसको कवर करके बॉइल करेंगे बीच बीच में एक दो बार चलाएंगे ताकि वह नीचे पकड़े ना जब तक ये पानी पूरा इसको आपको मीरियम लो फ्लेम पे बॉइल करना है इतना पानी छोड़ना है पूरा नहीं सुखाना है और अब इसको इसको इसके अंतर ट्रांसफर करेंगे प्लेट के अंदर डालेगी और देखें कितना गुए इसमें रस्सा कितना है आप देख रहे हो ना इतना छोड़ना है और जब ये सूख जाएगा ना तो जो भी हमने खड़े मतलब मतलब जैसे की बेली लिएल के इसको नेकाल देना है लॉइन्ची को नेकाल ना है बड़ी मतलब गड़ जो गरम मस् вп Con Meeting आप चूड़ सकते हो बाकिष वार्केशिन्स को आपको आपको छोटी इलाइनची चोड़ के बाकि भाकिस पीस्टिनिकालना है उसकेव बड़ निकालना है उसके बड़ी हिलाइची निकालना है और लॉंग निकालना है उसके बार बाकी सब आपको पीस लें और मैं एक बार आपको सब जब में निकालके कटोरी में डाल दूँगे तो भी दिखा दूँगे ताकी confusion नाँ इन खड़े मसालों की बात करें थी जैसे कि यह cinnamon लॉंग बड़ी लाइची और तेज पत्ता इनको आपको निकालना है फिर पीसना है और मम्मा बोलने नहीं तो फिर आपको पीसना है अगर अगर इन सब के साथ पीस हो गए ना तो आपका ग्रेवी काला हो जाएगा और पनीर तो इसको निकालके फिर आपको पीसना है पहले इसको थंडा करेंगे फिर इसको पीसेंगे तो को कांसा पनीर है मॉडर्ण का मलाई पनीर ओके इग्णोर कीजे कीला कीला कर देती गोल्डी इसको अच्छली चॉपर को अच्छे से वॉश करके रखी थी बट मैं इसके ओपर टमाटर मामाटर सारा धो धा करके डाल तो अभी इसको हम लोग पीसेज में कट करने से पहले एक टोरी लेंगे उसके अंदर पाणी रा लेंगे और चाहिए और पानी लगना पानी लगना हमगे इतना पानी चाहिए जिसमें आपके पनीर के क्वानि की पीसेज डूब कात तो अभी इसको भस रहा नेखे ऑसा गुन हुना कर दें हम लोग तो खूसके को पीछे कर नೆ करें को घर्म हो जाएगा यहाद noises को है नहीं हुट सरे पी करें करें को जर्द नहीं को पीसस में कुछ выгляд तो this sip आप चाहिए तो that as you wish mostly बड़े बड़े हो तो better है हां बट कभी कभी में छोटे कर दिए हुआ अंशु रहता तो बोलता इतना ही टुक्रा गोल्डी इतना ही पनीन में कितना मैं मुझे मिलेगा खाने को तो अभी हम लोग सिर्फ तीन लोगे इसके में बड़े-बड़े पीसिस कटे हूँ नहीं तो अंशु रहता है तो इसके छुटे-छुटे रहते है नहीं तो अधर टेंशिन में आ जाता तो अभी वह जब तक गुंगुरा हो रहा है तब तक कुछ नहीं आपना वेट कीजिए गुंगुरा होने के राद मेरे हूँ तो यह थोड़ा जादा गरम होगे और बड़ चल पर पनीर स्वाफ्ती हो जाए तो अब हमें कुछ नहीं करना है यह पनीर के पीसिस जो हमने क् अब जब हम इसको निकाल देंगे इसको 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 इस प्राइब तो ने जब दक मैर्ट करेंगे मुझे थोड़ा कम लग रहा है तो थोड़ा और बटर डालें भई आप बटर पे ही बने गाए जोटर ना अब यह जब तक मैर्ट हो रहा है तब तक हम सब्सक्राइब पनीर को लेंगे हल्के हाथों से स्क्वीज करेंगे और इसमें डावट हो जाएंगे तो अभी यह हो गया संभल के कीजिएगा क्योंकि पानी गरूम होता है और अभी हमें एकदम स्पीड में इसको टॉस करना है नहीं तो पनीर ऐसे जबरी हो जाता है तो इसका भी भ्याम रखेंगे पनीर को कोट कर देना है इससे पनीर एकदम खिलपी और सॉप्ट हो जाएगा बस हो गया है अब इसको ढख लग देंगा अगर ज्यादादкое अगर आप तो पनीर हो जाएगा तो अब इसको ढपके रख देंगे उसके आद हम रेखेंगे कि हमारा मसाला जो हमने बॉइल किया हो थंडा हुआ है कि नहीं अगर थंडा हो गया तो इसको पीस के फिर ग्रेवी बनाना स्टाप करेंगे तो बज इसमें ट्रांसफर कर दी हुँ मैं और जो थोडा मेर बचवा था था कोड़ा सा ही पानी लेके अब बस इसमें ट्रांसफर कर दीँगे अब इसे क्या करोगी ब्लेंड कर देना है हर लकासा बटर डालती हूँ बस मैं गलती से इसमें दाती हूँ तब ही हम इसको ब्लेंड कर देंगे तो यह देखी कि यह पिसा चुका है एकडम fine paste बना लेंडा है अगर आपका grinder एकडम fine paste नहीं बनाता है तब आप electricity को निकाल सकते हो अगर fine paste बन जाते तब इलाइची के साथ वी सकते हो आप सेम कडाई में प्रोसेस कर सकते हो gravy का अभी gravy बनाएंगे उसके पहले obviously बटर लेंगे आप सिर्फ बटर ले सकते हो या फिर बटर और ओयल का मिक्स्टर भी ले सकते हो मैं बटर और ओयल का मिक्स्टर लूँ अब बटर को थोड़ा मेल्ट करेंगे अब बटर को थोड़ा मेल्ट करेंगे फ्लेम थोड़ा सब फूल रखेंगे मतला मीरियम हाय टाइप्स और इसके अंदर हम यह मैं अगदम बारीक प्यार सॉड़ी बारीक अदरक लसन और हरी मिर्च को काटी हो इसको हम इसके अंदर डालेंगे और जब तक वो फ्रेग्रेंस नहीं आ जाता है ना इन तीनों का बटर के अंदर तब तक हम थोड़ा सा इसको भूनेंगे अब ढोले ना में शेज डालेंगे अब जहां को फ्रेग्रेंस आने लगे उसके बाद आपको ग्यास को ऑफ करते ना है यह जब थोड़ा नॉमल हो जाएगा फिर हम रेड चिली पाउडर डालेंगे जितना आपको आपके टेस्ट के साब जितना तीखा खाते हो उससाब से आप डाल सके फिर थोड़ा सो स्ट कि इसका कलर ऐसे चेंज हो गया है और थोड़ा सा नॉमल भी हो गया है तो अब हम इसमें डालेंगे रेड चिली पाउडर अब हम इसको थोड़े बे स्टोर करेंगे अब जो हम लोग यह पेस्ट बनाये हैं इसको इसके अंदर डाल देंगे और थोड़ा सा भी वेस्ट नहीं करेंगे इसके अंदर थोड़ा पानी डालके और फिर इसमें डालेंगे क्या कलर आया अब इस स्टेज पे हम गयास को अन करेंगे और जो ऑईल और ग्रेवी है उसको अच्छे से मिक्स करेंगे जहां वो कंबाइन हो जाएगा फिर हम इसको ढखके फोड़े फुक होने देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे अब इसको एक कम फ्लेम पे रखेंगे लो फ्लेम पे और इसको ढखके हम पकाते रहेंगे तो बीच बीच में स्टर कर रहे थी तो यह सिट्वेशन है अभी इसका और इस स्टेज पे जहां थोरा सा ऐसे बबिल्स आ जाते हैं अगर आपको नमक कम लग रहा है तो आप नमक अब हम जो हमने थोरा सा टॉस किया था बटल में पनीर उसको लेंके इसके अंदर डाल देंगे तो पनीर डाल रहे हूं अब इसको हम स्टर कर देंगे तो बहर के हातों से कीजेगा नहीं तो पनीर तोट सकता है इस ऐसे फोल्ड करते जाना है पनी ग्रेवी के अंदर अब इसको हम कुक होने देंगे कवर कर देंगे नेक्स टेप में थोड़ा सा हम पानी को गरम करेंगे फिर इसमें डालेंगे और फिर कुक होने देंगे इसी पैन में पानी डालेंगे और करम करेंगे आपको जिस तरिक का ग्रेवी चाहिए उससाब साब कंसिस्टनी सी नानेज कर सकते हैं उतना पानी डालेंगे अब फिलाल में थोड़ा जाद डालती हूं थुकी में बॉइल करती हूं अच्छे से तो आटमेंटिक ले ग्रेवी गाड़ा हो जाता है तिक हो जाता है अब इसको थोड़ा से स्टॉर कर देंगे अब इसको कवर करके खुप करेंगे कि अब जैसा बोले थी कि में ज्यादा पानी डालेंगे फिर उसको बॉइल कर ठिक करोंगी तो यह ओल्मोस्ट थिक हो गया जहां थिक होने लगेगा कि आपका जो बटर हो ऊपर आने लगेगा तो इसे यह आपको समझ मैंगा कि आपका ग्रेवी कुख हो गया अल्मोस्ट नहीं होई चुका है तो बस मैं थोड़ा और इसको गाढ़ा करूंगी इसके लास्ट में हम कस्तूरी मेथी को ऐसे क्रश करके हाथ से और फिर इसमें डालेंगे भोबी क्लिप में आपको दिखाऊंगी इस स्टेज में आप आप चाहो तो आपका यह बन चुका है अब मैं डालूं भी इसके अंदर कस्तूरी में मैं एक दम थोड़ा सा डालूं क्योंकि गर में किसी को ज्यादा पसंद नहीं है बट मुझे बहुत पसंद है और फिर भी थोड़ा लेगा है ऐसे क्रश करके हाथ उसे मसल मसल के इसके अंदर डाल देना है अब चाहे तो धन बंद करके दो मेरे पांच कंप्योरी चोड़ देंगे कवर करके और आपका बंद लिया